जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dabang classes पर। तो दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं मध्य प्रदेश की कृषि से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आप लोगों के एग्जाम में जरूर पूछे जाएंगे। यदि आपने कांस्टेबल एग्जाम 2022 दिया होगा तो आप लोगों को पता होगा कि इस एग्जाम में जो आपकी कृषि है इससे काफी ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए थे। तो यह काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आप लोगों के आने वाले पटवारी, फॉरेस्ट और एमपी पुलिस कांस्टेबल और एमपीएसआई जैसे एग्जामों के लिए। तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहें। देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन में देखिए आप लोगों से क्या पूछा गया, तो यहां पर पूछा है मध्य प्रदेश राज्य बीज विकास निगम की स्थापना कहां की गई है। तो इसका राइट आंसर आप लोगों को कमेंट करके बताना है। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर फर्स्ट भोपाल में। मध्य प्रदेश राज्य बीज विकास निगम की स्थापना मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में की गई है। इसकी स्थापना वर्ष 1980 में की गई थी और यह मध्य प्रदेश की कृषि का तीसरा पार्ट है। इससे पहले पार्ट वन और पार्ट टू आप लोगों के लिए ऑलरेडी अपलोड किया जा चुका है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपसे क्या पूछा है, तो आपसे पूछा जा रहा है भावांतर भुगतान योजना के अंतर्गत कितनी फसलों को शामिल किया गया है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं दोस्तों और इन्हीं में से आप लोगों को राइट आंसर बताना है कि भावांतर भुगतान योजना के अंतर्गत कितनी फसलों को शामिल किया गया है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकेंड, आठ फसलों को। भावांतर भुगतान योजना के अंतर्गत आठ फसलों को शामिल किया गया है। इस योजना का शुभारंभ 16 अक्टूबर 2017 को सागर जिले के खुरई में किया गया। इस योजना के अंतर्गत आठ फसलें सोयाबीन, मूंगफली, तिल, रामतिल, मक्का, मूंग, उड़द और तुअर दाल को सम्मिलित किया गया है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आप लोगों से क्या पूछा गया है, तो यहां पर आपसे पूछा है भारत की प्रथम जैविक खेती इकाई मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थापित की गई है। चार ऑप्शन आपको देकर पूछा जा रहा है आप लोगों से कि भारत की प्रथम जैविक खेती इकाई मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थापित की गई है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकेंड, इंदौर जिले में। भारत की प्रथम जैविक खेती इकाई मध्य प्रदेश के इंदौर जिले में स्थापित की गई है। देश के सभी राज्यों की तुलना में मध्य प्रदेश में सर्वाधिक क्षेत्रफल पर जैविक कृषि की जाती है। मंडला जिले में जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय जबलपुर द्वारा जैविक कृषि अनुसंधान केंद्र स्थापित किया गया है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहां पर आपसे क्या पूछा गया है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है मध्य प्रदेश राज्य कृषि विपणन बोर्ड का गठन कब किया गया। मध्य प्रदेश राज्य कृषि विपणन बोर्ड का गठन कब किया गया आप लोगों से पूछा जा रहा है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट, वर्ष 1973 में राज्य कृषि विपणन बोर्ड का गठन किया गया था। मध्य प्रदेश राज्य कृषि विपणन बोर्ड अर्थात मंडी बोर्ड एक त्रिस्तरीय संस्थान है जिसमें एक मुख्यालय और सात क्षेत्रीय कार्यालय हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए दोस्तों आपसे क्या पूछा है, तो यहां पर आपसे पूछा है मध्य प्रदेश में पशुओं का घनत्व कितना है।
तो इसका जो राइट आंसर वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर चार 120 प्रति वर्ग किलोमीटर। मध्य प्रदेश में जो पशुओं का घनत्व है वो कितना है? 120 प्रति वर्ग किलोमीटर है, ये आपको याद रखना है। और भारत में सर्वाधिक पशु घनत्व राजस्थान राज्य में है, इसे भी आप याद रख सकते हैं, जहां पर जो पशु घनत्व वो कितना है? एक सौ उनहत्तर पशु प्रति वर्ग किलोमीटर। तो आपसे पूछा जा सकता है कि मध्य प्रदेश के में कितना पशु घनत्व है, आंसर होगा 120 पशु प्रति वर्ग किलोमीटर। और सबसे ज्यादा भारत के किस राज्य में पशु घनत्व, तो आंसर होगा राजस्थान राज्य में कितना है? एक सौ उनहत्तर पशु प्रति वर्ग किलोमीटर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपसे क्या पूछा, तो यहां पर पूछा गया है मध्य प्रदेश के किस जिले में सबसे अधिक पशु घनत्व है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फोर, झाबुआ जिले में। मध्य प्रदेश के झाबुआ जिले में सबसे अधिक पशु घनत्व है। और यह क्वेश्चन जो है हाल ही में कांस्टेबल एग्जाम 2022 में पूछा गया था, तो काफी अच्छे से आप लोगों को याद होना चाहिए। झाबुआ जिले का जो पशु घनत्व है दोस्तों वह 203 पशु प्रति वर्ग किलोमीटर है। झाबुआ जिले के कड़कनाथ मुर्गे को जीआई टैग मिला हुआ है, यह भी आप याद रख सकते हैं। जो कड़कनाथ मुर्गा है यह काले रंग का होता है, इसका खून भी काला होता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आप लोगों से क्या पूछा गया है, तो यहां पर आपसे पूछा गया है मध्य प्रदेश के किस जिले में सबसे कम पशु घनत्व है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर तीन, होशंगाबाद जिले में। मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले में सबसे कम पशु घनत्व है। होशंगाबाद में पशु घनत्व जो है वह 45 पशु प्रति वर्ग किलोमीटर है, यह भी आप याद रख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहां पर आप लोगों से क्या पूछा है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है बकरी की प्रसिद्ध देसी नस्ल जमुना पारी किस जिले में पाई जाती है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और इसी में से राइट आंसर आप लोगों को चूज करना है दोस्तों। तो करेक्ट आंसर होगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकंड, भिंड जिले में। बकरी की प्रसिद्ध देसी नस्ल जमुना पारी मध्य प्रदेश के भिंड जिले में पाई जाती है। इसकी दुग्ध उत्पादन क्षमता 2.5 अर्थात 2.5 से 3 लीटर प्रतिदिन होती है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपसे पूछा है मध्य प्रदेश के किस जिले में बकरी प्रजनन एवं शोध केंद्र की स्थापना की गई है? तो इसका करेक्ट आंसर आपको बताना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर चार, इंदौर। मध्य प्रदेश के इंदौर जिले, जिले में बकरी प्रजनन एवं शोध केंद्र की स्थापना की गई है और राज्य भर में इस केंद्र की सात इकाइयां कार्यरत हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं दोस्तों, यदि आप लोगों ने अभी तक हमारे MP GK की 1250 प्लस बेस्ट MCQ की pdf फाइल download नहीं की है तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके इस pdf फाइल को आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही साथ यदि आप लोगों को MP GK की व्यापम के द्वारा प्रीवियस ईयर में 2009 से अभी तक जितने भी MP GK question व्यापम द्वारा, एमपीपीएससी द्वारा या एमपी गवर्नमेंट के किसी भी एग्जाम में पूछे गए जो प्रीवियस ईयर के MP GK के 1800 प्लस क्वेश्चंस देखना है दोस्तों, 1800 प्लस क्वेश्चन जो कि आप लोगों के एग्जाम में ऑलरेडी पूछे गए हैं। और साथ ही साथ इस pdf में ये हर क्वेश्चन का फुल डिटेल में आपको बताया है और एक क्वेश्चन के साथ जो तीन एक्स्ट्रा ऑप्शन आते हैं उनके बारे में भी इस pdf में डिटेल दी गई है। तो आप इन दोनों pdf में से कोई सी भी प्राप्त कर सकते हैं जिससे आपकी प्रिपरेशन बेहतर हो पाएगी। सबसे बेस्ट अगर मैं कहूंगा तो ये वाली आप डाउनलोड करें 1800 प्लस वाली, इसमें आपको और ज्यादा कंटेंट बढ़िया मिलेगा। ये वाली टॉपिक वाइज है, ये वाली MCQ वाइज है। मजा आ जाएगा दोनों pdf पढ़ने में, आप दोनों ही प्राप्त कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों की लिंक आप लोगों को दे दी गई है, जिससे कि आपका mp gk बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा और आप लोगों को कुछ भी इन दोनों pdf के अलावा कुछ एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत नहीं है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखिए यह था हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है, गायों की संख्या की दृष्टि से मध्य प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? गाय की संख्या की दृष्टि से मध्य प्रदेश का देश में स्थान, राइट आंसर ऑप्शन नंबर तीन, पहला, गायों की संख्या की दृष्टि से मध्य प्रदेश का देश में प्रथम स्थान है। मध्य प्रदेश में निवाड़ी गाय, मालवी गाय, गावलाब प्रजाति की गाय पाई जाती हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहां पर आपसे पूछा है, मध्य प्रदेश की सर्वाधिक दूध देने वाली गाय कौन सी है? चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया है मध्य प्रदेश की सर्वाधिक दूध देने वाली गाय कौन सी है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, निवाड़ी गाय। मध्य प्रदेश की सर्वाधिक दूध देने वाली गाय जो है यह निवाड़ी गाय है। और निवा मध्य प्रदेश में जो निवाड़ी गाय है या इस नस्ल की गाय निमाड़ क्षेत्र के खंडवा तथा खरगोन में पाई जाती है। इसे निमाड़ की रानी के नाम से भी जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आप लोगों से पूछा है, किसे गोवंश की सर्वोत्तम नस्ल माना जाता है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और पूछा इनमें से किसे गोवंश की सर्वोत्तम नस्ल माना जाता है। राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, गाबलाब प्रजाति को। गाबलाब प्रजाति की गाय को गोवंश की सर्वोत्तम नस्ल माना जाता है। यह सतपुड़ा क्षेत्र के सिवनी तथा छिंदवाड़ा में पाई जाती है। इसे गोवंश की सर्वोत्तम नस्ल माना जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आप लोगों से क्या पूछा है, तो यहां पर आपसे पूछा गया है राज्य में कितने पशु प्रजनन केंद्र हैं। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया है राज्य में कितने पशु प्रजनन केंद्र है, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकंड आठ। मध्य प्रदेश राज्य में आठ पशु प्रजनन केंद्र हैं। मध्य प्रदेश में वर्ष 1999 में निन्यानवे से राष्ट्रीय गोवंशी पशु प्रजनन परियोजना संचालित की जा रही है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है भैंसों की संख्या की दृष्टि से मध्य प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है। देखो गाय की संख्या की दृष्टि से तो प्रथम स्थान पर है, लेकिन अब आपसे पूछा गया है कि भैंसों की संख्या की दृष्टि से मध्य प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है।
तो इसका राइट आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर चार, चौथा। भैंसों की संख्या की दृष्टि से मध्य प्रदेश का देश में चौथा स्थान है और गाय की संख्या की दृष्टि से मध्य प्रदेश का देश में प्रथम स्थान है। मध्य प्रदेश राज्य की अगर बात कर ली जाए तो मध्य प्रदेश राज्य में भैंस की जो प्रसिद्ध देसी नस्ल है वह बंधवारी है। कौन सी है दोस्तों? बंधवारी, ये भी आप याद रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आप लोगों से पूछा है, मध्य प्रदेश राज्य में कितने भेड़ प्रजनन केंद्र स्थापित हैं? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और पूछा गया है मध्य प्रदेश राज्य में कितने भेड़ प्रजनन केंद्र स्थापित है? तो करेक्ट आंसर इसका होने वाला है ऑप्शन नंबर चार, चार। मध्य प्रदेश राज्य में चार भेड़ प्रजनन केंद्र स्थापित हैं। राज्य में भेड़ की प्रसिद्धि देसी नस्ल रेम्बुले का पालन किया जाता है। तो ये भी आप याद रख सकते हैं कि मध्य प्रदेश में किस देसी नस्ल की भैंस, भेड़ का पालन किया जाता है, तो रेम्बुले। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आप लोगों से पूछा है, राज्य में पशुओं के लिए चारा बनाने का संयंत्र कहाँ स्थापित है? काफी आईएमपी क्वेश्चन है, कांस्टेबल एग्जाम 2017 और एमपीएसआई एग्जाम 2017, साथ ही MP police कांस्टेबल एग्जाम जो अभी आप लोगों का हुआ दोस्तों 2022 में, इसमें भी पूछा गया प्रश्न है। राज्य में पशुओं के लिए चारा बनाने का जो एकमात्र संयंत्र है ये कहाँ स्थापित किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट, धार में। राज्य में पशुओं के लिए चारा बनाने का जो संयंत्र है यह धार में स्थापित किया गया है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपसे पूछा है, मध्य प्रदेश के किस जिले में गो एंबुलेंस सेवा प्रारंभ की गई है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर चार, खरगोन। मध्य प्रदेश के खरगोन जिले में गो एंबुलेंस सेवा प्रारंभ की गई है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है, प्रदेश में हाई सिक्योरिटी एनिमल लेबोरेटरी कहाँ स्थित है? हाई सिक्योरिटी एनिमल लेबोरेटरी कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकंड, भोपाल में। प्रदेश की राजधानी भोपाल में हाई सिक्योरिटी एनिमल लेबोरेटरी स्थित है। भोपाल में ही एनिमल सेरोगेसी लैब भी स्थित है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपसे क्या पूछा है, तो यहां पर आप लोगों से पूछा गया है, राष्ट्रीय कामधेनु प्रजनन केंद्र की स्थापना कहां की गई है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, पूछा गया है राष्ट्रीय कामधेनु प्रजनन केंद्र की स्थापना कहां की गई है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर तीन, इटारसी में। राष्ट्रीय कामधेनु प्रजनन केंद्र की स्थापना इटारसी में की गई है और जो इटारसी है यह होशंगाबाद जिले में है और इटारसी के कीरतपुर में इसकी स्थापना की गई है, आप इसे भी ध्यान रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है, प्रदेश में सर्वाधिक दूध उत्पादन किन जिलों में होता है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, पूछा गया प्रदेश में सर्वाधिक दूध उत्पादन किन जिलों में होता है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर चार, मुरैना और श्योपुर जिले में। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक दूध उत्पादन मध्य प्रदेश के मुरैना और श्योपुर जिले में होता है।
इसकी स्थापना यहाँ पर मुरैना और श्योपुर जिले में होता है। वर्ष 2018-19 में देश में प्रथम उत्पाद दूध उत्पादन की दृष्टि से मध्य प्रदेश का जो है देश में कौन सा स्थान था? तो तीसरा स्थान था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा है, किस जिले में बुंदेलखंड सरकारी दुग्ध संयंत्र की स्थापना की गई है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट, सागर जिले में। सागर जिले में बुंदेलखंड सरकारी दुग्ध संयंत्र की स्थापना की गई है। इसकी स्थापना 6 अक्टूबर 2016 को की गई थी, इसे भी आप याद रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आप लोगों से पूछा है, मछली उत्पादन में मध्य प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? मछली उत्पादन में मध्य प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है आपका ऑप्शन नंबर चार, सोलहवां। मछली उत्पादन में मध्य प्रदेश का देश में सोलहवां स्थान है। मध्य प्रदेश देश के कुल मछली उत्पादन में लगभग 1.6 परसेंट का योगदान करता है। क्योंकि मध्य प्रदेश में कोई समुद्री इलाका नहीं है, इसलिए यहाँ पर मछली का उत्पादन कम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपसे पूछा है, राजमाता विजयराजे कृषि विद्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट, ग्वालियर में। राजमाता विजयाराजे कृषि विश्वविद्यालय जो है यह कृषि विद्यालय ग्वालियर में स्थापित है। इसकी स्थापना वर्ष 2008 में की गई थी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है, मध्य प्रदेश में कृषि जोत का अधिकतम आकार किस जिले में है? Very very IMP question, constable exam 2022 और पटवारी एग्जाम 2017 में पूछा गया प्रश्न है। पटवारी एग्जाम 2017 में कि मध्य प्रदेश के किस जिले में जोत का अधिकतम आकार है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का, बताइए जल्दी से राइट आंसर क्या होने वाला है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकेंड, हरदा। 2011 की जनगणना के अनुसार हरदा जिला जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा जिला है मध्य प्रदेश का, जब 2011 की जनगणना की गई थी उसके हिसाब से। और अगर वर्तमान 2022 की बात की जाए दोस्तों, तो वर्तमान 2022 के हिसाब से जनसंख्या की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे छोटा जिला निवाड़ी है, जो कि मध्य प्रदेश का नवीनतम बावनवां जिला बना है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से भी वर्तमान 2022 में निवाड़ी ही मध्य प्रदेश का सबसे छोटा जिला है। लेकिन यहाँ पर 2011 की जनगणना के अनुसार डेटा मैं आपको बता रहा हूं, तो 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश का सबसे छोटा जिला कौन सा था? जनसंख्या की दृष्टि से हरदा था। और सर्वाधिक कृषि जोत का आकार मध्य प्रदेश के किस जिले में? तो हरदा जिले में है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपसे पूछा है, कीट बनाने का संयंत्र कहाँ स्थापित है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर तीन, बीना में। कीट बनाने का जो संयंत्र है यह मध्य प्रदेश में कहाँ स्थापित किया गया है? आंसर होगा बीना में स्थापित किया गया है और बीना सागर में स्थित है, इसे भी आप याद रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है, मध्य प्रदेश का प्रथम सेल रिच जैविक खाद्य संयंत्र कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर चार, भोपाल में। मध्य प्रदेश का प्रथम सेल रिच जैविक खाद्य संयंत्र भोपाल में स्थित है।
आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है, प्रदेश में उद्यान महाविद्यालय कहाँ स्थित है? प्रदेश में उद्यान महाविद्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकंड मंदसौर में। मध्य प्रदेश में उद्यान महाविद्यालय मंदसौर में स्थित है। और ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाल ही में जो कांस्टेबल एग्जाम हुआ उसमें पूछा गया प्रश्न है 2022 में। तो 2022 में कांस्टेबल एग्जाम में mp gk के काफी क्वेश्चन पूछे गए थे जो हमने आपको पढ़ाए थे। जिन्होंने भी हमारी क्लासेस ली थी उनसे आप किसी से भी पूछ सकते हैं, वह सभी काफी फायदे में रहे थे। तो यदि आप लोग भी आने वाले एमपी गवर्नमेंट के एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो mp gk के बिल्कुल सही प्लेटफॉर्म पर आए हैं। चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें और mp gk के बेस्ट कंटेंट या बेस्ट वीडियोस देखने के लिए आप चैनल की प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, जहां पर आप लोगों को mp gk के टेस्ट के साथ साथ टॉपिक वाइज भी mp gk देखने को मिलेगा, जिससे आपकी प्रिपरेशन और बेहतर हो पाएगी। आगे देखते हैं दोस्तों, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है, प्रदेश में सर्वाधिक शुद्ध कृषि भूमि वाला जिला कौन सा है? सर्वाधिक शुद्ध कृषि वाला जिला, भूमि वाला जिला, राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन उज्जैन। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक शुद्ध कृषि भूमि वाला जिला जो है यह उज्जैन है। उज्जैन क्षिप्रा नदी के किनारे स्थित है। इसे मध्य प्रदेश की धार्मिक नगरी के रूप में भी जाना जाता है। इसे मध्य प्रदेश की सांस्कृतिक नगरी के रूप में भी जाना जाता है। और जो उज्जैन है, उज्जैन में ही क्षिप्रा नदी के तट पर प्रत्येक बारह वर्षों के अंतराल पर कुंभ मेले का आयोजन किया जाता है और यहाँ पर क्षिप्रा नदी के तट पर महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग स्थित है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आप सबका पूछा है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है प्रदेश में न्यूनतम शुद्ध भूमि कृषि भूमि वाला जिला कौन सा है? देखिए अधिकतम शुद्ध भूमि कृषि भूमि वाला जिला कौन सा है, तो आपका आंसर था उज्जैन। न्यूनतम शुद्ध कृषि भूमि वाला जिला आप आपसे पूछा जा रहा है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकेंड मंडला जिला। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है पीली क्रांति से संबंधित फसल नहीं है। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया इनमें से कौन सी पीली क्रांति से संबंधित फसल नहीं है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार धान। धान जो है यह पीली क्रांति से संबंधित नहीं है। पीली क्रांति का संबंध तिलहन उत्पादन से है। किससे है दोस्तों? तिलहन उत्पादन से। तिलहन उत्पादन में क्या क्या आएगा? जिन फसलों से तेल हमें प्राप्त होता है, तिलहन प्राप्त होती है वह, जैसे सरसों, अलसी, सोयाबीन। और ये जो धान की कृषि है ये किससे संबंधित है? हरित क्रांति से संबंधित है। किससे संबंधित है दोस्तों? हरित क्रांति से संबंधित है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो दोस्तों आज का सेशन हमारा हुआ समाप्त और यहाँ पर हमने आप लोगों के लिए रखी है क्विज, जिसका आंसर आप लोगों को हमें कमेंट करके बताना है। तो आज की क्विज है, देश के कुल गेहूं उत्पादन में मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान है? यदि आप लोगों ने एमपी के कृषि से रिलेटेड, मध्य प्रदेश की कृषि से रिलेटेड जो हमारा पार्ट वन और पार्ट टू हमने आप लोगों को अपलोड किया था उसे देखा है, उन वीडियोस को देखा है, तो आप इसका आंसर आसानी से कमेंट कर पाएंगे। और नहीं देखा है तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर mp gk की या mp patwari की जो आपको प्लेलिस्ट दी गई उसमें से ये सारे वीडियोस देख सकते हैं, जिससे आपकी प्रिपरेशन और बेहतर हो पाएगी और आप लोगों का भी आने वाले मध्य प्रदेश पटवारी एग्जाम आबकारी आरक्षक exam, MP police constable, MP sub inspector exam या MP forest एग्जाम में सिलेक्शन हो पाएगा। तो फटाफट वीडियो को लाइक करके, दोस्तों में शेयर करके, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन जरूर दबा लें, ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट एजुकेशनल वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचते रहे। जय हिंद।